आइए दोस्तों, आज हम वचनावली से ईश्वर के प्रेम के बारे में सुनेंगे। तुम मेरी दृष्टि में मूल्यवान हो और महत्व रखते हो और मैं तुम्हें प्यार करता हूँ, इसलिए मैं तुम्हारे बदले मनुष्यों को देता हूँ, तुम्हारे प्राणों के लिए राष्ट्रों को देता हूँ। नहीं डरो, मैं तुम्हारा साथ, तुम्हारे साथ हूँ। ऐसियास नबी के ग्रंथ से chapter 43 verses 4 to 5। ईश्वर ने संसार को इतना प्यार किया कि उसने उनके लिए अपने इकलौते पुत्र को अर्पित कर दिया, जिससे जो उसमें विश्वास करता है उसका सर्वनाश न हो बल्कि अनंत जीवन प्राप्त करे। संत यूहन्ना 3:16। पिता तो स्वयं तुम्हें प्यार करता है क्योंकि तुम मुझे प्यार करते और यह विश्वास करते हो कि मैं ईश्वर के यहाँ से आया हूँ। और यूहन्ना से 16:27, मैं अनंत काल से तुमको प्यार करता आ रहा हूँ, इसलिए मेरी कृपा दृष्टि निरंतर तुम पर बनी रही। यिर्मयाह के ग्रंथ 31:3। भले गडेरिया मैं हूँ, जिस तरह पिता मुझे जानता है और मैं पिता, पिता को जानता हूँ, उसी तरह मैं अपने भेड़ों को जानता हूँ और मेरी भेड़ें मुझे जानती हैं। मैं भेड़ों के लिए अपना जीवन अर्पित करता हूँ। और यूहन्ना से अध्याय 10 पद संख्याएं 14 और 15। आकाश पृथ्वी के ऊपर कितना ऊंचा है, उतना महान है अपने भक्तों के प्रति प्रभु का प्रेम। स्तोत्र गीत 103 वर्स 11। क्या स्त्री अपने दूधमुआ बच्चा बुला सकती है? क्या वह अपने गोद के पुत्र पर तरस नहीं खाएगी? यदि वह बुला भी दे तो भी मैं तुम्हें कभी नहीं बुलाऊंगा। ये ईसायाह नबी के ग्रंथ से चैप्टर 49 वर्स 15। और एक पाठ है, उसके साथ हम आज का पाठ, अ, यहाँ बंद करेंगे।
चाहे पहाड़ डल जाए, पहाड़ियाँ डवाडोल हो जाए, किंतु तेरे प्रति मेरा प्रेम कभी नहीं डलेगा और तेरे लिए मेरा शांति विधान नहीं डवाडोल होगा। आइसिया फिफ्टी फोर टेन। और एक बार, चाहे पहाड़ डल जाए और पहाड़ियाँ डवाडोल हो जाए, किंतु तेरे प्रति मेरा प्रेम कभी नहीं डलेगा और तेरे लिए मेरा शांति विधान नहीं डवाडोल होगा। Isaiah fifty four ten. God bless you.